Welcome to Mastermind Of Gk. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, जैसा कि सभी को पता है, 23 दिसंबर का जो आपका 3rd cgl की परीक्षा हुई थी उसका प्रश्न पत्र लीक हुआ था फ्रेंड्स, और इसके खिलाफ सभी स्टूडेंट सख्त नाराज़ थे और सभी चाहते थे कि यह जो परीक्षा रद्द की जाए, क्योंकि बहुत बड़ी धांधली देखने को मिली थी। और देखिए फ्रेंड्स, सभी <clears throat> स्टूडेंट का और छात्र नेताओं का, छात्र नेताओं की मेहनत रंग लाई है। और अंततः है जो फ्रेंड्स आपका जो 23 दिसंबर को, 23 दिसंबर को फ़र्स्ट शिफ्ट में आपका जो, अ, सीजीएल की परीक्षा हुई थी वो फर्स्ट पाली की रद्द कर दी गई है, उसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है फ्रेंड्स। तो आप लोग के लिए खुशखबरी है जो स्टूडेंट मेहनत करके परीक्षा देने गए थे फ्रेंड्स और पेपर लीक की वजह से सख्त नाराज़ थे। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका ये अमर उजाला का पेपर है, इसमें आपका भी आ गया है और आपका इसका नोटिफिकेशन भी आया हुआ है। यहाँ पर देखिए, बीपीएससी पीटी की पहली पारी की परीक्षा रद्द। अब पहली पारी की रद्द की गई फ्रेंड्स, लेकिन स्टूडेंट द्वारा यह मांग उठाया जा रहा है कि जो सभी पाली की परीक्षा रद्द होनी चाहिए, क्योंकि सभी पाली में आपका 23 दिसंबर और 24 दिसंबर को भी धांधली देखने को मिली है। लेकिन फिलहाल फ्रेंड्स अभी जांच के उपरांत जो आपका 23 दिसंबर को पहली पारी की परीक्षा हुई थी उसका पेपर, उम, आउट हुआ था, उसका मतलब कंफर्मेशन हो गया, इसलिए वो रद्द कर दिया गया। देखिए आगे इसमें क्या लिखा है, डिटेल पूरा देख लें, नोटिफिकेशन भी आपको देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है फ्रेंड्स, आपके 23 दिसंबर को पहली पारी के परीक्षा के दौरान प्रश्न पत्र के कुछ, अ, पन्ने व्हाट्सएप पर प्रसारित हुए थे, जो कि जांच में आधिकारिक प्रश्न पत्र के समान पाए गए। और ये सभी जो आया था फ्रेंड्स आपका एग्जाम के पहले आया था, ठीक है, 8:45 और स्टूडेंट बता रहे हैं 8:45 और 9:45 में आ गया था, इसलिए उक्त परी-, पारी की परीक्षा रद्द करने का निर्णय किया गया, ठीक है। यानी आप इतना कंफर्म मान के चले फ्रेंड्स की परीक्षा आपका, आपकी रद्द कर दी गई है। और आगे देखिए नोटिफिकेशन में भी दिया हुआ है, आगे देखिए पढ़िए क्या लिखा है कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग की ओर से आयोजित तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा की पहली पारी की परीक्षा रद्द की गई है। बीपीएसएस, बीएसएससी की ओर से जारी अधिसूचना के अनुसार आयोग ने विज्ञापन संख्या इतना के तहत, इतना के तहत 23 दिसंबर को दो चरणों में और 24 दिसंबर को एक चरणों में राज्य के 38 जिलों में, आ, टोटल कितना फ्रेंड्स 528 परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा का आयोजन किया गया था, ठीक है। आगे देखिए, इस दौरान 23 दिसंबर को पहली पारी की परीक्षा के दौरान प्रश्न पत्र के कुछ पन्ने व्हाट्सएप पर प्रसारित हुए, जो कि जांच के आधिकारिक पत्र, ए, पत्र के समान पाए गए। इस संबंध में आयोग की ओर से आर्थिक अपराध इकाई पटना को सूचना देकर तत्काल जांच शुरू करवाई। साथ ही 23 दिसंबर को पहली पारी यानी सुबह 10 बजे से 12 बजे तक आयोजित परीक्षा को रद्द करने का निर्णय लिया गया है। ठीक है, ये आपका देखिए रहा नोटिफिकेशन फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका नोटिफिकेशन भी यहाँ पर दिया, इसको भी पढ़ करके मैं सुना देता हूँ। प्रेस नोट में क्या बताया गया है कि विज्ञापन संख्या इतना, तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा दिनांक 23 दिसंबर के दो चरणों एवं 24 दिसंबर को एक चरण में आयोजित की अड़तीस जिलों में 528 परीक्षा केंद्रों पर आयोजित किया गया था। दिनांक तेईस बारह इतना को प्रथम चरण 10 बजे पूर्वाह्न से बारह बजकर के पंद्रह पीएम की परीक्षा के दौरान प्रश्न पत्रों के कुछ पन्ने व्हाट्सएप पर प्रसारित हुए, जिसका मिलान करने पर ज्ञात हुआ कि प्रश्नों के पन्ने प्रथम चरण की परीक्षा से संबंधित है। सूक्ष्म सत्यापन एवं जांच के क्रम में उस केंद्र के संबंध में भी ज्ञात हुआ जहां से प्रश्न पन्ने के परीक्षा केंद्र से बाहर आए। आर्थिक अपराध इकाई पटना के साथ उक्त संबंध में उपलब्ध महत्वपूर्ण जानकारियां साझा की गई और साझा की गई और तत्काल अनुसंधान की अग्रिम कार्रवाई करने का अनुरोध किया गया है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपका तो ये परीक्षा रद्द कर दी गई है प्रथम पाली की। आप लोग क्या चाहते हैं कमेंट करके हमें बताइएगा। मुझे तो लगता है कि सभी पाली का परीक्षा रद्द होनी चाहिए, क्योंकि सभी में कुछ ना कुछ धांधली देखने को मिली है। अब ये जो परीक्षा रद्द हुई फ्रेंड्स, इसको आपको कहा गया है आयोग के द्वारा कि आपको 45 दिन यानी डेढ़ महीना का समय मिला है। ठीक है, 45 दिन के अंदर इसकी इस परीक्षा पुनः ली जाएगी। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है फ्रेंड्स कि 45 दिन के भीतर द्वारा आयोजित होगी परीक्षा। आयोग ने अधिसूचना में कहा कि 23 दिसंबर को पहली पारी सुबह 10 बजे से दोपहर सवा बारह बजे तक आयोजित परीक्षा में शामिल रहे उम्मीदवारों उम्मीदवारों के लिए दोबारा परीक्षा आयोजन करने द्वारा परीक्षा आयोजन करने 45 दिन के भीतर किया जाएगा। उम्मीदवार ध्यान दें कि सिर्फ 23 दिसंबर की पहली परीक्षा निरस्त की गई। देखिए अभी फिलहाल जो है फ्रेंड्स, आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा कि 23 दिसंबर को प्रथम पाली में जो परीक्षा हुई थी उसी को निरस्त किया गया है। बाकी आपका 23 दिसंबर के जो द्वितीय पाली और 24 दिसंबर की जो परीक्षा है उसको रद्द नहीं किया गया है। लेकिन देखिए अभी सभी स्टूडेंट लोग और छात्र नेता लोग आंदोलन कर रहे हैं कि सभी की सभी परीक्षा रद्द होनी चाहिए और पुनः जो परीक्षा ली जाएगी फ्रेंड्स वो पूरी सख्ती से ली जाए और थोड़ा सा भी इसमें गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी मेहनत कर करके स्टूडेंट लोग परीक्षा देने जाते हैं और बहुत सारा उम्मीद लगाए हुए हैं। क्योंकि फ्रेंड्स ये आठ साल के बाद ये बहाली आई थी और बहुत ही अच्छा जॉब है, इसलिए सभी स्टूडेंट लोग पूरे तन मन से इसकी तैयारी कर रहे थे। तो अभी बिल्कुल गड़बड़ नहीं होनी चाहिए फ्रेंड्स, और जो मेहनत करके गए हैं और जो अच्छा मेहनत किए उन्हीं का रिजल्ट होना चाहिए, अच्छा स्कोरिंग करके आएंगे उन्हीं का रिजल्ट होना चाहिए। अगर निष्पक्ष रूप से परीक्षा ली जाती है फ्रेंड्स, तो हंड्रेड परसेंट जो मेहनत करके गए हैं फ्रेंड्स उन्हीं का रिजल्ट होगा। आयोग द्वारा इस घटना को गंभीरता से लेते हुए सभी अभ्यर्थियों को आयोग की वेबसाइट पर दी गई आवश्यक सूचना के माध्यम से उसी दिन अवगत आश्वस्त किया गया था। जी हाँ फ्रेंड्स, जब यहाँ से आवाज़ उठ रही थी सोशल मीडिया से और सभी छात्र नेताओं और नेता लोग से, तो उसी दिन आयोग ने आश्वस्त किया गया था कि प्रश्न पत्र के परीक्षा केंद्र से बाहर आने से यदि परीक्षा की स्वच्छता एवं पारदर्शिता तनिक भी प्रभावित हुई होगी तो आयोग प्रथम चरण की परीक्षा को रद्द करने में तनिक भी देर नहीं करेगा, ठीक है। और देखिए जब जांच के उपरांत यही पाया गया फ्रेंड्स कि जो वायरल क्वेश्चन हुआ था वो हकीकत में वायरल हुआ था और समय से पहले, परीक्षा से पहले हुआ था, इसलिए प्रथम पाली की परीक्षा रद्द कर दी गई। अभी तक की जांच क्रम में कुछ ऐसे प्रमाण मिले हैं जो परीक्षा की स्वच्छता एवं पारदर्शिता को दूषित करना इंगित करता है, यानी कि कंफर्म हो गया फ्रेंड्स, इन लोगों को भी पता चल गया कि नहीं ये क्वेश्चन धांधली हुई थी। अतः सम्यक विचारोपरांत आयोग द्वारा दिनांक तेईस बारह इतना को आयोजित प्रथम चरण दस बजे से पूर्वाह्न बारह बजे की परीक्षा को रद्द करने का निर्णय लिया गया, रद्द कर दिया गया है। प्रथम चरण के सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनकी प्रारंभिक परीक्षा अगले 45 दिनों के अंदर पुनः आयोजित की जाए। 45 दिन के अंदर उनकी परीक्षा ली जाएगी। इस परीक्षा के सभी अभ्यर्थियों को आश्वस्त किया जाता है कि आयोग किसी भी अभ्यर्थी के साथ भेदभाव अन्याय नहीं होने देगा। आयोग के लिए अभ्यर्थी का हित सर्वोपरि है। सभी अभ्यर्थियों को सचेत किया जाता है कि इस परीक्षा से संबंधित किसी भी अफवाह पर ध्यान नहीं दे और किसी के बहकावे में न आए। तो समझ गए होंगे फ्रेंड्स कि प्रथम पाली का ही परीक्षा है जो आपका रद्द की गई है तेईस दिसंबर के। आगे देखिए इसमें समाचार पत्र में क्या दिया है, अमर उजाला में नया परीक्षा कार्यक्रम वेबसाइट पर होगी होगा जारी। बिहार कर्मचारी चयन आयोग की ओर से कहा गया है कि बाकी अन्य पारी में आयोजित परीक्षा परीक्षा के प्रश्न पत्र की उत्तर पुस्तिका की जांच पूर्व निर्धारित नियम नियम और समयानुसार होगी। अन्य पारी की परीक्षा परीक्षाओं को लेकर किसी के बहकावे में न आए और अफवाहें पर ध्यान न दें। आयोग द्वारा साफ साफ कहा जा रहा है फ्रेंड्स कि प्रथम पाली में सिर्फ गड़बड़ी हुई है, बाकी पाली में गड़बड़ी नहीं हुई है, इसलिए आप लोग को बहकावे में, किसी के बहकावे में ना आए, ऐसा कहा जा रहा है। आयोग की ओर से जल्द ही अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर परीक्षा का नया कार्यक्रम जारी किया जाएगा। संबंधित आधिकारिक जानकारी जानकारी के लिए आधिकारिक वेबसाइट पर नज़र बनाए रखें, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए आप लोग क्या चाहते हैं, आप लोग हमें कमेंट करके बताइए, क्या सभी पाली की एग्जाम रद्द होनी चाहिए फ्रेंड्स। अभी तो कन हो हंगामा होने से और ये जो रियलिटी थी फ्रेंड्स, इसके पहले भी मैं वीडियो बनाया था और बताया था कि इसका परीक्षा रद्द होनी चाहिए। आप लोग कमेंट करके बताया था कि हंड्रेड परसेंट इसके रद्द होना चाहिए, डेफिनेटली रद्द होनी चाहिए। आखिरकार आप लोग की मेहनत फ्रेंड्स और सभी लोग ने आवाज़ उठाया, जितने भी सभी आपका यूट्यूबर हैं, आपका जितने छात्र के नेता हैं और स्टूडेंट लोग हैं, सोशल मीडिया, सभी को धन्यवाद करना चाहेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें जो स्टूडेंट परीक्षा दे करके आए थे, मेहनत करके गए थे फ्रेंड्स, वो काफ़ी ज़्यादा मतलब हतोत्साहित थे, निराश थे कि आखिरकार इतनी मेहनत करने से क्या फ़ायदा हुआ और इतने दिनों के बाद ये वैकेंसी आई थी और अच्छा खासा मेरिट से स्कोरिंग किए थे, लेकिन क्वेश्चन वायरल होने की वजह से जो रियल लड़का है, जो मेहनत करके गए थे, उनसे ज़्यादा स्कोर किनका आ रहा था, जो नकल कर करके जिनको पहले प्रश्न पत्र मिला था। तो इससे कम से कम ये तो संतुष्टि मिली है फ्रेंड्स कि जो स्टूडेंट मेहनत किए थे उनको और थोड़ा वक्त मिल गया फ्रेंड्स, आपका 45 दिन का वक्त मिल गया था। आप लोग और अपनी अच्छी तरह से तैयारी करके दें और 45 दिन के बाद इसका एग्जाम ले लिया जाएगा। अब देखिए आगे क्या होता है फ्रेंड्स, जांच के कि सभी पाली की परीक्षा रद्द होती है या फिर आपका 23 दिसंबर की प्रथम पाली की। तो आप लोग देखिए फ्रेंड्स, और अगर जो 23 दिसंबर के द्वितीय पाली और 24 दिसंबर के पाली के भी परीक्षा अगर लीक हुए, इससे संबंधित कुछ प्रमाण मिलता है तो छात्र नेता लोग सभी लोग ध्यान दें और सभी लोग मिलकर आवाज़ उठाएं ताकि पूरा परीक्षा ही रद्द किया जाए। और फ्रेंड्स मुझे तो लगता है कि अब बिहार में जो भी परीक्षा हो उसके लिए सीबीटी होना चाहिए, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होना चाहिए, ताकि नकल पर नकल पर थोड़ा सा रोक लगाया जा सके। क्योंकि फ्रेंड्स आपका जब क्वेश्चन है ऑफलाइन परीक्षा होती है तो किसी न किसी तरह से आपका वायरल हो ही जाती, कितना भी सतर्की सतर्कता बरती जाए लेकिन गड़बड़ी कुछ ना हो ही जाती है। तो वो आयोग को अब चाहिए कि एग्ज़ाम अच्छी तरह से ले, वहाँ जैमर का उपयोग करें और पूरी सख्ती से एग्ज़ाम लें ताकि निष्पक्ष एग्ज़ाम हो और जो मेहनत करने वाला स्टूडेंट है उनको उनको मेहनताना का फल मिलना चाहिए। अब देखिए फ्रेंड्स 45 दिन का समय मिला है, जो फर्स्ट पाली में जो भी स्टूडेंट थे उनको तैयारी करने का थोड़ा सा वक्त और मिला है, तो अच्छी तरह से अभी से तैयारी करें। बाकी 23 दिसंबर का आपका द्वितीय शिफ्ट का और 24 दिसंबर के बारे में अभी तक तो आयोग के द्वारा कुछ नहीं जारी किया गया है और कहा गया है कि आप लोग उसके बहकावे में ना आएँ और उसका प्रश्न पत्र लीक नहीं हुआ था। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स, क्या द्वितीय पाली और द्वितीय पाली और चौबीस दिसंबर को भी कुछ बड़ी धांधली हुई है, तो इसके लिए सब मिलकर के आवाज़ उठाएं, हम लोग भी आवाज़ उठाएं फ्रेंड्स। अगर इस तरह से धांधली हुई है तो पुनः एक बार से सही ढंग से शुरुआत सभी का एग्जाम लिया जाए, जो 9 लाख स्टूडेंट है सभी का एग्जाम लिया जाए और निष्पक्षता से एग्जाम लिया जाए फ्रेंड्स, ताकि मेहनत करने वाले को सफलता मिले। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए आखिरकार आप लोग की मेहनत रंग लाई। सभी जो भी इसके खिलाफ आवाज़ उठाए थे सभी को धन्यवाद कहना चाहूँगा फ्रेंड्स, क्योंकि इससे मेहनत करने वाले लड़के को थोड़ा हौसला बढ़ेगा। और आगे के मैं तो यही कहूँगा फ्रेंड्स कि जो भी एग्जाम बिहार में हो, बिहार पुलिस कांस्टेबल की वो सभी का एग्जाम अब सीबीटी होना चाहिए फ्रेंड्स, जिस ताकि ये नकल पे थोड़ा सा प्रतिबंध लगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद। आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स, क्या द्वितीय पाली और अब 24 दिसंबर के एग्जाम में भी धांधली हुई है या नहीं हुई, सभी को पता है। तो अगर धांधली हुई फ्रेंड्स तो उसके खिलाफ भी सब मिलकर आवाज़ उठाएंगे ताकि एग्जाम वो भी कैंसिल हो। चलिए फ्रेंड्स, तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।